Hello friends, good evening and I welcome you all in my channel HSpreparationwithPradeep। और फ्रेंड्स, अभी मैं आपके सामने शुरू कर रहा हूँ जो himachal pradesh की अर्थव्यवस्था है उसका पार्ट वन। himachal pradesh economy से फ्रेंड्स में बहुत से जो जीएस पेपर थ्री है यहाँ बहुत से क्वेश्चंस आते हैं। तो जनरली वो जो क्वेश्चंस होते हैं friends, they are centred around the जो himachal pradesh का जो बजट होता है उसके रिलेटेड होते हैं। तो फ्रेंड्स, ये भी himachal pradesh बजट की जो सीरीज़ है ये यहाँ से कौन-कौन से जो क्वेश्चंस आएंगे वो भी मैं आपको जो है, इन फ्यूचर आपको मैं पूरे लेक्चर दे दूंगा। तो आइए पहले स्टार्ट करते हैं आज जो पहला जो चैप्टर है उससे, और यहाँ से जो है, अ, क्वेश्चंस आपको आते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जो हिमाचल जो landtenure system है, ठीक है फ्रेंड्स, एक तो पहले एक तो landtenure system है और दूसरा क्या है कि लैंड जो सेटलमेंट हुई है, डिफरेंट डिफरेंट एक्ट्स आए हैं, लैंड रिफॉर्म एक्ट्स जो आए हुए हैं himachal pradesh में, इन इस सेक्शन से बहुत जो मैंने देखा लास्ट के चार पाँच साल में दो तीन बार जो है क्वेश्चन पक्का आया हुआ है और कई बार ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन पूछ लेते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स इससे पहले कि मैं आपको लैंड रिफॉर्म एक्ट्स के बारे में बताऊं, जो उससे पहले क्या है कि landtenure system के बारे में हम पढ़ लेते हैं। जनरली ये जो landtenure system है फ्रेंड्स, लैंड landtenure होता क्या फ्रेंड्स, भूमि का स्वामित्व, ठीक है, कि मतलब भूमि का जो जैसे कोई मालिकाना हक है, ठीक है, टेन्योर जो सिस्टम है, मालिकाना हक जो है किस तरह हुआ करता था। जनरली ये जो पढ़ते हैं हम फ्रेंड्स, जो, अ, इंडिपेंडेंस से पहले जो कैसे किस तरह का जो टेन्योर, अ, जो मालिकाना हक होता था किसानों को, वो जो है इसमें हम इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। ठीक है, अभी जो फ्रेंड्स अभी जो रिसेंट जो सिनेरियो है, सिनेरियो है जो अभी प्रेजेंट है, उसमें क्या होता है कि फ्रेंड्स आपका लैंड जो एक गवर्नमेंट्स का क्या है कि आपका जो लैंड को परचेज़ कर सक, आप कहीं पे परचेज कर, परचेज़ कर सकते हैं, उसकी कोई लिमिट है, कुछ ये है एक्ट के अनुसार वो जो है रखी हुई है। ठीक है, तो ये आगे वाले हम एक्ट्स में पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले क्या था, जो जिम्मेदारी, जिम्मेवारी, अ, जिम, क्या बोलते हैं उसको, ज़मींदारी प्रथा थी, ठीक है, उसके बाद महलवाड़ी प्रथा थी, रैयतवाड़ी प्रथा थी, और इस तरह भाईचारा प्रथा थी, ठीक है, और ये, अ, एक और दो, जो, अ, जैसे baithusystem था, ये सब जो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, <clears throat> और पट्टादारी, अ, पट्टादारी जो टेन्योर था, ये चार पांच जो है ये चीज़ें वहाँ उस टाइम प्रेवलेंट थी। और जो लैंड पे जो है किसी का मालिकाना हक नहीं हुआ करता था। उस टाइम क्या था फ्रेंड्स कि जो लोग थे maximum they were dependent on agriculture. अभी भी जो हिमाचल की इकोनॉमी है it's most of the agriculture dependent economy, क्योंकि इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि आपको पता है कि जो हम जो नॉर्थ हिमाचल है उसमें जो क्या होता है फ्रेंड्स, मैक्सिमम जो है ऑर्चर्ड, बहुत सारे ऑर्चर्ड हैं, जैसे बाग, बाग बगीचे हैं, ठीक है, और साउदर्न हिमाचल में आपकी जो है जनरली खेती होती है जैसे प्लेन्स में, ठीक है, तो प्लेन के अनुसार जो खेती होती है। ठीक है, तो फ्रेंड्स जो कोई खेती है, जो कोई भी ज़मीन है, ये ज़मीन जो है आपको पता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एक रिसोर्स होता है किसी भी स्टेट या ने, अ, नेशनल, अ, स्टेट या, अ, जो नेशन होता है उसकी जो इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एक लैंड रिसोर्स। इसलिए आपने देखा होगा कोई कंट्री है जिसकी बहुत ज़्यादा उसके पास लैंड रिसोर्सेज हैं, वो काफ़ी रिच कंट्री है। आप देखोगे कि वर्ल्ड की जो लार्जेस्ट कंट्री हैं, कनाडा, रसिया, ठीक है, यूएस, ये जो कंट्रीज़ हैं, और यहाँ पे क्या है कि इनके पास काफ़ी लैंड रिसोर्सेज हैं, ठीक है, चाइना हो गया, यहाँ इनके पास जो बहुत ज़्यादा लैंड रिसोर्सेज हैं, उसकी वजह से क्या है, ये जो है अपने जो वहाँ पे जो लोगों को वहाँ पे सेटल कर सकती है, ठीक है, लोगों को जो उसको जो इकोनॉमी को उसको अच्छी तरह से जो हार्नेस कर सकती है, ठीक है। उसी तरह जहाँ पे अगर लैंड लैंड रिसोर्सेज नहीं होते हैं, फिर जो फ्रेंड्स वहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है लैंड के ऊपर, लोग जो है उनको घर बनाने होते हैं, ठीक है, खेती करनी होती है, ठीक है, बाग बगीचे चाहिए होते हैं, ठीक है, कुछ रहने के लिए जगह होती है, स्कूल्स बनते हैं, गवर्नमेंट ऑफिस बनते हैं। तो नेचुरली कोई भी शहर बसाना तो वहाँ अगर कुछ भी करना है, कुछ भी प्रोजेक्ट करना है वहाँ पे, तो आपको लैंड चाहिए चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए friend it is very important to have land resources for the growth of the economy, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड जो फ्रेंड आज हम ये चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो को, क्योंकि फ्रेंड्स मेरा ये कोशिश रहेगा कि बिफोर एक तो जितनी मैं आपको सीरीज़ दे रहा हूँ, चाहे आपकी करंट अफेयर्स की सीरीज़ है, ठीक है, और हिमाचल हिस्ट्री से सीरीज़ है सीरीज़ है, चाहे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है, ठीक है, इंडियन पॉलिटी है, ठीक है, इंडियन ज्योग्राफी की ऑलमोस्ट मैं करवा चुका हूँ जो आपके प्री में आने की संभावना जितने जहाँ से प्री को आते हैं, ठीक है। और उसके बाद फ्रेंड्स जितना भी इंडियन इकोनॉमी की भी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, और इससे जितना मैं करवा रहा हूँ फ्रेंड्स, आपका मेरा पक्का I can assure you कि अगर आप मेरे वीडियोस को फॉलो करते हैं तो आपका जो है प्री में हिमाचल के प्री जो प्रीलिम्स प्रीलिम्स एग्जाम है एच एस के, उसमें आपका होना ही होना है selection, provided you follow my videos thoroughly, ठीक है। और <clears throat> friends अभी जो स्टार्ट कर रहा हूँ, आइए स्टार्ट करते हैं उसका इकोनॉमी इकोनॉमी से रिलेटेड। तो friends Himachal Pradesh has an area of 55,673 square kilometre, ठीक है। जो टोटल एरिया है himachal pradesh का पचपन हज़ार पाँच लाख छप्पन सॉरी पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर है। और जो उस तरह आबादी है फ्रेंड हिमाचल की अराउंड अराउंड जो है आपको सत्तर लाख या सिक्सटी एट जो सिक्सटी एट लाख जो है या सेवेंटी लाख के करीब जो है अभी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि आबादी जो है सिक्सटी सिक्सटी सेवेंटी लाख के करीब है और जो एरिया पचपन हज़ार पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर है। अब इस एरिया में भी क्या दिक्कत है friends, out of that area बीस हज़ार twenty thousand sixty four square kilometre, बीस हज़ार चौंसठ स्क्वायर किलोमीटर जो एरिया है वो जो है स्नो लाइन के अबव है, ठीक है। स्नो लाइन मतलब जहाँ से आपका स्नो फटता है, ठीक है, जिससे आपको जैसे forty four forty four hundred metre के ऊपर जो भी जैसे रहता है उसको स्नो लाइन बोलते हैं, ठीक है, जिसकी हाइट रहती है। तो ये जो बीस हज़ार चौंसठ जो स्क्वायर किलोमीटर एरिया है ये परपेचुअल स्नो जिसमें जो हमेशा स्नो रहती है, ठीक है, या स्नो एक्सेप्ट जो एक दो महीने छोड़ के, जैसे आपकी जून और जुलाई का महीना छोड़ के यहाँ पे जो है मैक्सिमम टाइम जो है स्नो रहता है, ठीक है। तो ये आपको देख रहे हो कि पचपन हज़ार में से बीस हज़ार जो एरिया ऐसे ही घट गया, तो आपके पास बचा ऑलमोस्ट जो है थर्टी फाइव थाउजेंड एरिया, ठीक है, thirty five square kilometre area. उसी एरिया में जो है आपके जो रिसोर्सेज होंगे जो भी है वो आपकी रिसोर्सेज जो है वहाँ पे आपको प्रोड्यूस करना है, ठीक है। उसमें आपको कहीं सिटीज़ भी हैं, ठीक है, कहीं पे आपको जो है बंजर ज़मीन है, कहीं पे आपको ऐसा है कि कुछ और एरिया ऐसा है जहाँ पे पहाड़ी पहाड़ी एरिया जहाँ पे आपकी खेती करना बहुत ही मुश्किल है। तो आप इस तरह देखोगे कि ये इस तरह अगर देखोगे तो आपको जो है बहुत ही कम एरिया है जिस पे आपको खेती करनी होती है। तो इसके लिए क्या है, आपको एक जो है टेक्निकल डेवलपमेंट चाहिए, आपको टेक्नोलॉजी जो है इसको नो हाउ आपको पता होना चाहिए कि टेक्नोलॉजी किस का यूज़ करके या बेस्ट टेक्निक्स का यूज़ करके जो है और किस तरह रिसोर्सेज का यूज़ करके जो है आप जो है ग्रोथ बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो यही जो है किसी भी गवर्नमेंट की आपकी जो ये जो एफर्ट रहता है। इसलिए जब आप एडमिनिस्ट्रेशन में जाते हो फ्रेंड्स, कहीं पे भी आप, कहीं पे भी आप जो है अगर एडमिनिस्ट्रेशन में कहीं पे भी आप काम कर रहे होते हो तो ये सब चैलेंजेस आपके सामने आएंगे, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि क्या रिसोर्सेज हैं और क्या हमारी क्रंचेज हैं और क्या हमारी मजबूरी है, ठीक है friends. So as to improve the life of people it's very important to have a proper land tenure system so as to increase the economic growth of people who are dependent on land, ठीक है। आप इस तरह इसको क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो लैंड टेन्योर क्या है, इसका land tenure refer to the right of the people and communities, ठीक है, to manage, own and use the land, ठीक है। लैंड टेन्योर क्या है, क्या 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 है, इसकी डेफिनेशन क्या है, ये जो है लोगों का अधिकार है, ठीक है, कि, कि और या कम्युनिटी का अधिकार है, समाज का अधिकार है, to manage, own and use, अपने पास रखना और उसको यूज़ करना, ठीक है। लैंड को अपने अपना स्वामित्व में रखना और उसका किस तरह यूज़ करना है, इसको लैंड टेन्योर बोला जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद जब अब जो जो डिफरेंट जो प्रेवलेंट जो जो प्रेवलेंट जो landtennuresystems थे himachal pradesh में, आइए उनके बारे में हम पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या था, जमींदारी system. In this system, a person known as landlord and held the estate was responsible for the payment of revenue to the government. इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि एक जो एक एक आदमी होता था वो उसको बहुत सारे जो है ज़मीन का मालिकाना हक दिया जाता था और वही जो है गवर्नमेंट को लैंड जो उसका रेवेन्यू था, जितना उससे कलेक्शन होता था, जितना प्रोडक्शन होता था, उसके बेस पे जो है उसको गवर्नमेंट को वो ब्रिटिशर्स को दे देता था। उसको जमींदारी प्रथा बोलते हैं, ठीक है। They never have cultivated it but given it to many cultivator on rent. This system was prevalent in British India. Lord Cornwallis started this system, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद friends jagirdari system. In this type of system a land piece was given to individual for the reward for services he offer to a state, ठीक है। जमींदारी में क्या था फ्रेंड्स, जमींदारी में क्या होता था कि आपसे पैसा, आपसे टोटल जो जितना प्रोडक्शन होता प्रोडक्शन का पैसा लिया जाता था। उसी तरह जागीरदारी में क्या होता था फ्रेंड्स, जागीरदारी में क्या होता था फ्रेंड्स, कोई भी जो कोई भी पर्सन था वो जो स्टेट को जो है सर्विसेज देता था, ठीक है, जो स्टेट को सर्विसेज देता था उसके बदले में उसको जो है वो लैंड दी जाती थी। लाइक अगर कोई मिलिट्री में काम करता था तो उसको क्या होता है, जिसको मिलिट्री में या मिलिट्री में काम करता था या हो सकता है उसको जो है उसको अगर मान लो मिलिट्री में जैसे कोई रैंक है, रैंक दिया जाता था, या हो सकता है उसके पास जो है वो मिलिट्री का कोई कमांडर है, कमांडर के नीचे जो है उसके नीचे जो है कुछ आर्मी होती थी, तो उसका खर्चा वहन करने के लिए उसको जो है जागीर दी जाती थी, उसी को ही जागीरदारी प्रथा बोलते थे, ठीक है। और ये जो मुगल सिस्टम, मुगल्स ने ये चलाई थी, ठीक है, उन, उनके बहुत से जागीरदार हुआ करते थे, ठीक है। This system was started by Muslim and the remained in India till independence. ये जो, जो, जो दिल्ली के जो सुल्तान थे उन्होंने जो, उन्होंने ये प्रथा चलाई थी, ठीक है। क्या करते थे कि उनका कोई भी मिलिट्री कमांडर होते थे उसको जो है वो सर्विसेज दे देते थे। उसके बाद friends Mahalwari system, Mahalwari system friends इसमें क्या होता था कि in this system the all land of a village was put under the charge of village headman, ठीक है। जो गांव का एक मुखिया होता था उसके अंडर में जो है ये सारी जो लैंड थी वो पूरी उसके अंडर में दी जाती थी। वो जो है response, who was responsible for the payment of land revenue to the government. A mahal और village was considered as a unit. आज भी आप देखते हैं फ्रेंड्स कि जो महाल का जो महालवाड़ी जो सिस्टम है इसकी जो है थोड़ा सा आपको कहीं ना कहीं इसके निशान मिलते हैं, क्योंकि आपको पूछा जैसे कोई भी एक पटवार खाना होता है उसी तरह एक माहौल होता है, महाल होता है, ठीक है। तो उसमें आप देखो कहीं पे आपको जो लैंड का रिकॉर्ड रहता है उसमें देखा होगा कि इस ये महाल का कानूनगो वृत्त है, कानूनगो वृत्त वो महाल को बना के बना हुआ था, होता है तीन चार महाल, जैसे तीन चार महाल को, ठीक है। जैसे कोई आपने सुना होगा कि आपका गांव जो है कौन से महाल में आता है, तो ये महाल वाली सिस्टम होता है। उसमें पहले क्या होता था कि गाँव का जो मुखिया होता था उसी को उसी का पूरे गाँव का जो है जो ज़मीन थी उसका मुखिया था उसको पूरे वो जो है ज़मीन का मालिक बना दिया जाता था, ठीक है। और उसी से जो उसको रिवेन्यू जो होता था उसको जो है सरकार को देना होता था, ठीक है। उसको महालवाड़ी प्रथा भी बोलते हैं, ठीक है। और ये फ्रेंड्स ये जो प्रथा थी ये जो ब्रिटिशर्स के बजाने के बाद भी कुछ सालों तक जो है भारत में रही, ठीक है। और इसको बाद में जो डिफरेंट डिफरेंट जब एक्ट लाए गए, ठीक है, और एक्ट के तहत फिर इसको जो है एबोलिश करके जो पीपल की जो रिक्वायरमेंट थी उसके अनुसार से फिर ये सिस्टम को सेटल किया गया, ठीक है। जो शुरू के टाइम में जब देश आज़ाद हुआ था उसके बाद जो है landtenure system को कैसे रेक्टिफाई करना है, किस तरह जो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करना है in the different communities and different people, this was the biggest challenge. अभी जो है हालांकि बहुत लेवल तक जो है सॉर्ट आउट हो चुकी है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स जो रैयतवाड़ी सिस्टम, ठीक है, रैयतवाड़ी सिस्टम क्या है, in this system land owners were farmer who were called raiyat, ठीक है। इसमें क्या है फ्रेंड, जो लैंड ओनर जो थे वो डायरेक्ट जो है फार्मर थे, ठीक है, जो उनको टिल करते, जो उसको खेत खेती करते थे, डायरेक्ट जो, डायरेक्ट जो फार्मर थे जो अपनी ज़मीन पे खेती करते उसको रैयतवाड़ी सिस्टम बोलते थे। They could be owner of land till the time they paid the revenue to the government. उनको क्या बोलते थे कि वो जो है फ्रेंड्स जो जब तक जो है वो अपना लगान या कर जो है रिवेन्यू जो है जो उसके प्रोडक्शन का जो रिवेन्यू था वो जो प्रोडक्शन की जो इनकम होती थी जो उन, उन्होंने कमिट की होती थी गवर्नमेंट के साथ, till the time they were paying this लगान, ठीक है, वो जो है उनको जो मालिक होते थे। इसी तरह फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि मामला करके एक टर्म होती है, मामला, ठीक है। और आपने गांव में देखा होगा कि नंबरदार हुआ करता था एक पहले, ठीक है। वो क्या करता था कि सभी से आपका जो ज़मीन का जितना भी मामला होता था, जितना भी आपका रिवेन्यू होता था, वो कलेक्ट करके आप नंबरदार के पास दे देते हो। नंबरदार जो है फिर आगे गवर्नमेंट को ये अपना रिवेन्यू देता। वो आज भी वो जो सिस्टम अभी आज भी चालू है, जो कि आपको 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 किसी में देखो गांव के नंबरदार को आप जो है बीस तीस रुपया हर हर साल या दो तीन साल बाद जो आप देते हो, ठीक है। ये जो ये जो है एक सिस्टम है अभी अभी भी आप देखोगे, ठीक है। तो ये जो है रिवेन्यू रिवेन्यू को जो मामला बोलते हैं उसको मामला, ठीक है। तो मामला जो आप, आप अभी भी पे करते हो, आप गांव में जाओगे तो डेफिनेटली आप पूछो कि कौन नंबरदार है आपका, तो आपको पता लग जाएगा कि कोई एक गांव का जो नंबरदार होता है। और पहले जो है पटवारी से पहले नंबरदार ही जो है नंबरदार जो है नंबरदार जो है ये भी एक इम्पोर्टेंट पर्सन होता था, ठीक है, to identify the people in the village, ठीक है। कि अगर कोई जैसे एडमिनिस्ट्रेशन से किसी को, एडमिनिस्ट्रेशन को गांव में किसी से हेल्प लेनी होती तो the first point of contact was नंबरदार, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स बेटू सिस्टम। बेटू सिस्टम क्या था फ्रेंड्स? बेटू बेटू सिस्टम जो है आप जो ये जो शिमला के जो हिल स्टेट्स थे, आपको मैंने पहले जो अगर आप मेरी हिस्ट्री की सीरीज़ देख रहे होंगे, हिमाचल हिस्ट्री की सीरीज़, तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि अठारह ठकुराई और बारह ठकुराई, बुसहार राजा, सिरमौर राजा, ये जो है शिमला हिल स्टेट में जनरली जो स्टेट्स होते थे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, जो अठारह ठकुराई और जो बारह ठकुराई थी, यहाँ पे राणा और राणा और ठाकुर जो होते थे उनका राज्य होता था, ठीक है। छोटी छोटी प्रिंसिपलिटीज होती थी। तो यहाँ पे क्या था, बेटू सिस्टम होता। बेटू आदमी होता था जो कि जिसको जो क्या है राजा की ज़मीन में खेती करता था, उसको क्या है कि कुछ कुछ जो है उसको कुछ उसको खेती दी जाती थी, ठीक है, कुछ उसको जो खेती थी उसको दे दी, दे दी जाती थी। लाइक you know जैसे क्या होता था कि अगर मान लो जैसे पाँच कुछ फाइव हंड्रेड स्क्वायर मीटर ज़मीन है एक, ठीक है, तो उसमें मान लो उसको three one hundred metre square metre ज़मीन उसको दी जाती है, फोर हंड्रेड स्क्वायर मीटर में जो भी प्रोडक्शन होता था वो राजा को दी जाते थे। तो उसके बदले में क्या है उसको, उससे जो है उससे पैसा नहीं लिया जाता था, पैसा नहीं लिया जाता था उससे, इसे उससे जो कर नहीं लिया जाता या प्रोडक्शन ली जाती, उसके बदले में क्या है उसको फ्रेंड्स, उसको जो राजा के महल में या राणा के जो महल में उसको जो है सर्विसेज देनी होती थी। लाइक you know family की, राणा के महल में फैमिली की, राणा की किसी सन की शादी है, बेटी की शादी है, या कुछ फंक्शन है, कुछ भी उसमें जो भी फंक्शन हो रहा था, या दीवारों को चिनना है या कुछ प्लास्टरिंग करनी है, ये सब जो है उसको सर्विसेज वहाँ पे बेटू को देनी होती थी और वो फ्री ऑफ कॉस्ट होती थी, ठीक है फ्रेंड्स। अभी क्या होता है फ्रेंड्स कि आपको पता है कि उस राजा जी हैं तो उनके तो दुनिया भर के काम लगे रहेंगे, तो इससे जो है बेटू सिस्टम जो है फिर एक, एक किस्म से ये जो बाद में एक जो एक कुप्रथा ही निकली, बाद में इसको खिलाफ जो है आंदोलन शुरू हुए और बाद में एबोलिश हो गई, ठीक है फ्रेंड्स।
उसके बाद भाईचारा सिस्टम। भाईचारा सिस्टम में क्या होता है friend, in such system land was held in severalty in which one's customer share once existed but now disappear. उसमें क्या था कि बहुत से लोगों की जो है कोई एक परमानेंट मालिक नहीं होता था, एक ज़मीन का टुकड़ा होता था, उसमें जो वहाँ पे जो लोग होते थे उनका जो है एक वो उनका जो वो मालिकाना हक नहीं होता था, बट वो सब जो है इकट्ठे जो उसको जोतते थे, ठीक है, जोतते थे और बाद में जो जो जितना भी उस जितना भी एक पार्ट में वो जोतते थे और उसी से उसी से ही वो जो है उसका गुजारा करते थे, ठीक है, और उसी में जो है जो गवर्नमेंट्स को शेयर देना होता था उसी में वो देते थे, उसी को भाईचारा सिस्टम बोलते हैं। The total revenue which land holder paid become the sole measure of right and liabilities. उसमें क्या है, भाईचारा सिस्टम है, जितना भी आपने ज़मीन को उगाया, जितने भी आपने प्रोडक्शन किया, उससे जितना प्रोडक्शन करने के बाद आपने जो रेवेन्यू दिया, ठीक है, जो मामला दिया या जो अपने चार्ज गवर्नमेंट को दिया या जो रेंट आपने गवर्नमेंट को दिया, उसी के हिसाब से आपकी जो है जिम्मेवारी तय हो जाती है। अब फ्रेंड्स इसका देखो आप दूसरा पार्ट देखो, इस दूसरा दूसरा पार्ट इसका देखो, और कहीं पे भाईचारा सिस्टम है कहीं पे भी, और जो जितनी ज़्यादा ज़मीन उगाएगा, जितनी ज़्यादा ज़मीन उगाएगा, अनाज उगाएगा, उसको जो है उतनी ज़्यादा ज़मीन मिल जाएगी। तो इसका फिर आपने इसकी जो वर्स जो देखा होगा आपने, जो उसकी वर्स कंडीशन क्या हो सकती है, उसकी जो इम्प्लीकेशन क्या होगी। अब एक परिवार है, उसके कम सदस्य हैं, कम सदस्य हैं तो कम जो है कम प्रोडक्शन करेगा। उसी तरह एक परिवार है जिसके ज़्यादा सदस्य है वो ज़्यादा प्रोडक्शन करेगा। तो इसने क्या किया फ्रेंड्स, इसने क्या किया, इलीगल जो जैसे आपने देखा होगा कि फिर जो बहुत सारी मैरिजेस, एक जो एक जो कोई रहेगा आदमी, वो क्या करेगा, बहुत सारी शादियां करेगा, ठीक है, और बहुत सारे बच्चे पैदा करेगा, ताकि वो जो ज़्यादा से ज़्यादा जो है ज़मीन को उसको ज़मीन प्राप्त हो सके, ठीक है। क्योंकि उस टाइम जो था कोई ऐसा तो है नहीं कि बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज और ज़मीन थी जो कि आपकी लिविंग लाइवलीहुड के लिए आप उसको लाइवलीहुड मिल जाए उससे। तो ये क्या कहते हैं, इस ये जो एक कारण था, उसी तरह जो पॉपुलेशन को बढ़ने का ये जो है एक कारण था, ठीक है। लेकिन आजकल आपको पता है कि ये landtenure system जो है काफ़ी लेवल पे इसका रिफॉर्म हो चुका है, और इसका जो आपको देखा होगा सेकेंडरी जो इम्प्लीकेशंस हैं, लाइक you know जो बहुत बहुत सारे बच्चे या पॉपुलेशन इंक्रीज होना, बच्चे बच्चे पैदा करना, ये सब जो है कम हो गया फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये जो इसका आप एक इसका जो बैड पार्ट है वो देख सकते हैं, ठीक है। सेम तरह बैठू में भी आपको पता है कि रोजगार के लिए आपको बेगार के लिए एक बंदे को आपको जो राजा के महल में भेजना ही भेजना है, और इधर जो ज़मीन भी आपको करनी है क्योंकि आपको पेट का सवाल था, तो डेफिनेटली यहाँ पे भी आप जो ज़्यादा बच्चे पैदा करोगे, ठीक है। उसी तरह फ्रेंड्स ये जो है कहीं ना कहीं जो है आपकी जो सोशल जो जो सिस्टम था, सोशल सिस्टम को भी आपको सोसाइटी में जो है ये प्रभावित करते हैं, ये जो टेन्योर सिस्टम है, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आपका रिफॉर्म शुरू हुए तो ये जो है नेचुरली आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं ये आपकी सॉर्ट आउट होगी। इसलिए फ्रेंड्स मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि जब आप एडमिनिस्ट्रेटर बनते हो तो कोई भी जो आपकी प्रॉब्लम्स है आपको उसकी वाइडर इम्प्लीकेशन देखनी होती है, then only you will be become an Could become a good administrator. और इसी का ये कारण है कि फ्रेंड्स आपको जो है ये जो landtenuresystem है इसके बारे में पढ़ाया जाता है, यही जो है ये इसके पीछे, अदरवाइज इसको पढ़ाने का कोई रीज़न है नहीं। उसके बाद पट्टादारी टेन्योर, ठीक है, पट्टादारी में क्या होता है, land was divided into several by different proprietor, ठीक है, इसके जो है अलग अलग मालिक हुआ करते थे, उनको पट्टा मिल, मिलता था अकॉर्डिंग टू the ancestral और other customary share of the revenue, while all were jointly responsible in the rent of any one share holder being unable to fulfil his obligation to the government. अगर इसमें पट्टादारी में बहुत सारे लोगों का पट्टा होता था और उसके ज्वाइंट दे वो रिस्पॉन्सिबल होते थे। अगर कोई बंदा जो रेंट करने पे करने में भी आ, अगर वो असमर्थ नहीं था तो उसका भी जो, जो दूसरे लोग थे उसका जो ऑब्लिगेशन थी वो गवर्नमेंट को पे करते थे। In pattadari tenure the share regulated the revenue payable whereas the bhaichara tenure the revenue payable regulated the share. ये जो है उसका पट्टादारी और इसमें थोड़ा वाइस वर्सा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये जो है इसका मैंने आपको पढ़ाया landtenuresystem जो है किस तरह का जो एग्जिस्ट था और उसका जो सोशल इम्प्लीकेशन भी जो है आपको मैंने बता दी। तो आपसे क्वेश्चन ये आ सकता है फ्रेंड्स कि what were the social implication, जो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है friends, what were the social implication associated with landtenuresystem in himachal pradesh, ये जो है आपसे क्वेश्चन आ सकता है। Thank you friends, thank you very much for being with me. मेरा आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, so that I can make more of such videos for you. Thank you, thank you.